Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज सुबह सात बजे की करंट अफेयर की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और आज डेट है 3 फरवरी। आज की क्लास में आपको मिलेंगे आज से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसके साथ ही साथ दोस्तों, जो आपके जनवरी से संबंधित इंपॉर्टेंट रिवीजन वाले क्वेश्चंस थे उनको भी हमने इस क्लास में रखा है, इसलिए क्लास को एंड तक देखना और सभी क्वेश्चंस को जरूर याद करते रहना। जितने भी आपके सूचकांक वाले क्वेश्चन हैं या दिवस हैं वो सब कुछ आज की क्लास में आपको याद करा दिए जाएंगे, इसलिए क्लास को एंड तक जरूर देखना है और प्रत्येक क्वेश्चन को देखते रहना है। आगे के आपके क्वेश्चन सभी ऑब्जेक्टिव ही हैं, उसी प्रकार से एक एक क्वेश्चन को नोट करते रहना, याद करते रहना। इसके अलावा पुरानी क्लासेस 15 जनवरी से डेली आपको करंट अफेयर की क्लास सुबह सात बजे दी जाती है। डेली के डेली क्लासेस को देखते रहिए, अपनी पूरी तैयारी यहीं से करते रहिए। किसी भी एग्जाम में आपके क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। साथ ही साथ आप Teligram Group से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ फाइल प्रोवाइड कराई जाएगी अन्य एग्जाम से संबंधित भी। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, वायुसेना के किस विमान ने देश में तैयार वायोजेट ईंधन से भरी सफलतापूर्वक उड़ान भरी है? यानी कि ऐसा कौन सा वायुसेना का विमान है जिसमें वायोजेट ईंधन का प्रयोग किया गया और सफलतापूर्वक उड़ान भी भरी? तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों? इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है, ए एन थर्टी टू। ये विमान का नाम है जिसमें कि वायोजेट ईंधन, आपने पढ़ा होगा, जैविक ईंधन का नाम आपने सुना होगा, जिसमें कि पेड़ यानी कि पौधे जो होते हैं उनसे निकला हुआ ईंधन प्रयोग में लाया जाता है। उसमें जेट्रोफा मुख्य रूप से प्रयोग किया जाने वाला पौधा होता है, याद रखिएगा। जेट्रोफा से बायोडीजल प्राप्त किया जाता है और इनका ही प्रयोग, हालांकि पूर्णतः प्रयोग नहीं किया गया था, लेकिन लगभग टेन परसेंट मात्रा बायोडीजल की इसमें मिलाई गई थी। बायो जितने भी जैविक ईंधन होता है उसकी मिलाई गई थी, इसलिए क्वेश्चन याद रखिएगा, विमान का नाम है ए एन थर्टी टू। आगे बढ़ते हैं सेकेंड नंबर क्वेश्चन पर। महिला अधिकारों की बात करने वाली पत्रकार, लेखिका और सामाजिक कार्यकर्ता का हाल ही में निधन हो गया है, उनका क्या नाम था? तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? पहले देख लीजिएगा, चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इनमें से कौन है जो कि महिला अधिकारों की बात करने वाली कार्यकर्ता थी? इनका नाम है विद्या बाल। इन्हें, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। और इनसे संबंधित दूसरा क्वेश्चन जो बनता वो ये है कि इनकी आत्मकथा है दो, कौन-कौन सी? कमलाकी और बलवंत तिल। ये दोनों क्वेश्चंस यहाँ से आपको याद करने, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। और दोस्तों साथ ही साथ आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग कमेंट करते हैं बहुत अच्छे अच्छे, उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखिए। डेली आपके लिए जितने अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस हो सकेंगे, जितने अच्छे से समझाने होंगे, पूरी कोशिश करेंगे कि आपका कोई भी टॉपिक मिस ना हो। इसके अलावा सुनीता चंद्रा जी, इनके बारे में भी बता देते हैं, ये हॉकी की प्लेयर हैं और पुरानी प्लेयर थी, इनका भी हाल ही में अभी देहांत हो गया था और इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित, और हाल ही में इनका निधन हो गया था, याद रखिएगा। हॉकी की प्लेयर थी, लगभग 1960 से 70 के बीच में। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल को हाल ही में किस सम्मान से सम्मानित किया गया? दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही घुमा हुआ है, इसलिए जरा सी गलती आपका एक नंबर कट कर देगी, इसलिए क्वेश्चन को पहले समझना है। भारतीय हॉकी की बहुत प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, कप्तान के रूप में अपनी पूरी टीम को संभालती हैं रानी रामपाल जी। इनको हाल ही में कौन सा सम्मान दिया गया था? तो दोस्तों आपको मालूम होगा वोटिंग के माध्यम से इन्हें world games athlete of the year का अवार्ड अभी तीन चार दिन पहले ही दिया गया। इनको लगभग एक लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ पंद्रह वोट मिले हैं, इतने वोट इनको मिले थे जो कि सर्वाधिक थे, और ये पहली महिला बनी जिनको कि ये पुरस्कार दिया गया। इसके साथ ही साथ दोस्तों दूसरा पद्मश्री सम्मान भी अभी 26 जनवरी को इनको दिया गया था, खेल के क्षेत्र में इनको पद्मश्री सम्मान दिया गया था, इसलिए इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसीलिए कह रहे थे दोस्तों, क्योंकि काफ़ी लोगों को पद्मश्री के बारे में नहीं पता था और काफ़ी लोगों को एथलीट ऑफ द ईयर के बारे में, दोनों ही अवार्ड इनको अभी हाल ही में दिए गए हैं। अगला आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, अभी हाल ही में तीन राजधानियों वाला तथा विधान परिषद खत्म करने वाला राज्य सुर्खियों में रहा, इसका क्या नाम है? तो दोस्तों अभी हाल ही में कुछ समय पहले काफ़ी विवाद हुआ, उसके बाद एक राज्य की तीन राजधानियां घोषित कर दी गईं और साथ ही साथ वहां पर विधान परिषद को भी खत्म कर दिया गया। राज्य की जो विधान परिषद होती है जहां पर एमएलसी चुने जाते हैं, एमएलसी के द्वारा इसका निर्णय लिया जाता है, उस, उसको भी खत्म करने का निर्णय ले लिया गया और ये सभी सर्वसम्मति से किया गया। तो ये कौन सा राज्य है आप लोग समझ गए होंगे, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। यहाँ की तीन राजधानियों का प्रस्ताव अभी कुछ समय पहले ही पारित हुआ था, जिसको लेकर अभी भी काफ़ी विवाद फैला हुआ है, लेकिन इसका सी नंबर ऑप्शन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो याद रखिएगा, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पर, नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत बनर्जी जी को हाल ही में किस यूनिवर्सिटी ने डीलिट की मानद उपाधि दी? तो दोस्तों अभिजीत बनर्जी जी को नोबेल पुरस्कार दिया गया था, भारतीय हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, किसमें, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अभी हाल ही में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नोबेल पुरस्कार सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है, आप सभी को मालूम होगा, और ये लगभग चार से पाँच क्षेत्रों में दिया जाता है, विज्ञान के क्षेत्र में, इसके अलावा साहित्य के क्षेत्र में और सामाजिक कार्य के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। तो अर्थशास्त्र का क्षेत्र का जो नोबेल दिया गया है ये अभिजीत बनर्जी जी को दिया गया। इसके पहले अर्थशास्त्र में अमर्त्य सेन को भी मिल चुका है और साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, आपको मालूम होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर जी को उनकी रचना के लिए। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। अब इस क्वेश्चन पर वापस लौट आते हैं, तो किस यूनिवर्सिटी ने दिए? अभी कलकत्ता यूनिवर्सिटी ने इनको डीलिट की मानद उपाधि से सम्मानित किया। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन है, इनमें से किस, इनमें से इनमें से, इन नेताओं में से मरणोपरांत पद्म विभूषण सम्मान से जो किसको सम्मानित किया गया है, यानी कि आपको बताना भी पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था कई नेताओं को, और मरणोपरांत यानी कि मृत्यु के उपरांत इनमें से कौन से ऐसे नेता हैं जिनको 2020 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। तो सुषमा स्वराज, जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली या फिर उपरोक्त सभी। तो आपको बताना चाहेंगे दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इन सभी को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। अब बात कर लेते हैं पद्म विभूषण की। तो दोस्तों भारत का सबसे पहला पुरस्कार या सबसे बड़ा पुरस्कार होता है भारत रत्न, भारत रत्न होता है। इसका दूसरे नंबर पर आता है पद्म विभूषण, तीसरे नंबर पर आता है पद्म भूषण और चौथे नंबर पर आता है पद्मश्री। ये इनका सही क्रम है, याद रखिएगा। और इस बार जो पद्म विभूषण दिया गया है 7 लोगों को दिया गया है, इनमें 3 ये लोग हैं, चौथी मैरी कॉम को दिया गया, कुछ अन्य लोग हैं जो प्रमुख लोग हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। ये चारों ही आपको याद रखने, 3 नेता हैं जिनको मृत्यु के उपरांत ये सम्मान से सम्मानित किया गया। और मैरी कॉम का क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए वो भी आपको बता दिया, इसलिए याद जरूर रखिएगा। अगला 7 नंबर क्वेश्चन है, 20 जनवरी से 24 जनवरी तक आयोजित हुई वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की सालाना बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों आपको मालूम होगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अभी बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहा था, डब्ल्यू ई एफ 2020 ये आपका चर्चा में रहा था। अभी 20 जनवरी से 24 जनवरी तक इसकी सालाना बैठक थी और ये 50वीं सालाना बैठक थी। कौन से नंबर की थी? 50वीं बैठक थी, जिसमें कि अलग-अलग नेताओं ने, अलग-अलग, अ, देशों के, अ, राजनीतिक कर्ताओं ने, इसके अलावा कारोबारियों ने यानी कि बिजनेसमैन ने व वहाँ की प्रसिद्ध हस्तियों ने, इन सभी लोगों ने भाग लिया था और अपने विचारों को रखा था। वहीं पर, अ, जो भारत की दीपिका पादुकोण जी हैं उनको सम्मान भी दिया गया था। कौन सा सम्मान दिया गया था आपको मालूम होगा, क्रिस्टल अवार्ड से उनको सम्मानित किया गया था। 2-3 बार आपको क्वेश्चन बता चुके हैं, पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये आपकी जो इकोनॉमिक फोरम की बैठक हुई थी ये हुई थी स्विट्जरलैंड में। अब बात करेंगे स्विट्जरलैंड में किस जगह पर हुई थी, तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है, दावोस में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? दावोस में हुई थी। याद रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। साथ ही साथ आपको बता दें कि हम लोगों का जो 2020 का ओलंपिक होने वाला, ओलंपिक जो खेल होंगे वो कहाँ पर होंगे? टोक्यो होंगे, इसलिए इनको टोक्यो ओलंपिक का नाम दिया गया है। इसके अलावा फीफा वर्ल्ड कप जो होगा अगला वो कतर में होगा। सभी बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, जितने क्वेश्चन आपको बता सकते हैं सब बताते चल रहे हैं। इसके अलावा जो इस वर्ष का इकोनॉमिक फोरम हुई है इसका थीम क्या था? तो इसका थीम था stakeholders for a cohesive and sustainable world. ये इसका इस वर्ष का थीम था। थीम का मतलब था मेन जो टॉपिक है, मेन जो विषय है जिसको लेकर ये बैठक की की जाती है, तो वो यही वाला था कि stakeholder for a cohesive and sustainable world, यानी कि आपस में मिलजुल कर और, अ, सा-, साधारणतः वर्ल्ड को चलाने के लिए स्टेक होल्डर्स, इस प्रकार से।
एट्थ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय रेल ने कितने रूटों पर बुलेट ट्रेन चलाने के लिए कॉरिडोर बनाने की बात कही? तो दोस्तों कल बजट पेश हुआ था परसों एक तारीख को, तो उसके अंतर्गत जितनी भी जानकारी थी वो मैंने आपको कल की क्लास में दे दी थी। दो जनवरी की क्लास में अगर उस क्लास को ना देखा तो लिंक नीचे दिया गया है, अभी जाइएगा उस क्लास को जरूर देखिएगा। उसी के अंतर्गत बुलेट ट्रेन चलाने को और उसके कार्य को में तेजी लाने के लिए बात कही गई थी। इसके अलावा कॉरिडोर की बात की गई थी, यानी कि कहाँ से लेकर के कहाँ तक चलाई जाएगी, ये पूरा कॉरिडोर के अंतर्गत आएगा। तो कुल मिलाकर के कितने रूट पर चलाई जाएगी, तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। छः कॉरिडोर पर, छः रूट पर बुलेट ट्रेन चलाने के लिए बात कही गई है, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर। दोस्तों क्लास को एंड तक जरूर देखिएगा, यहाँ से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रेडी होंगे, तैयार होंगे। विनय मोहन पात्रा को हाल ही में किस देश का भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया? तो दोस्तों अभी कुछ समय पहले ही विनय मोहन पात्रा जी को भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया था। किस देश में? तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, नेपाल में। नेपाल में ही अभी सागर माथा परियोजना हुई थी। इसके अलावा क्वेश्चन है, नेपाल में ही अभी सबसे ऊंचाई पर फैशन शो जो हुआ था उसका भी world record, Guinness book record दर्ज हुआ है। फैशन शो सबसे ऊंचाई वाला कहाँ हुआ था? नेपाल में ही हुआ था। सागर माथा परियोजना भी यहीं पर प्रारंभ हुई है। दोनों महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला आपका टेन नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छे आपके लिए ढूंढ कर लेकर आए हैं कि विभिन्न वैश्विक सूचकांक, अलग-अलग सूचकांक है। इसमें 2020, कहीं कहीं 2019 भी है, किसी किसी में 2020 के जो भारत के स्थान हैं, यानी कि सबसे लेटेस्ट वाले स्थान आपको याद करने हैं, वही हम आपको लेकर आए हैं, आपके सामने हैं। तो चलिए बात करते हैं वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक की, यानी कि जो भ्रष्टाचार का सूचकांक है उसमें भारत का स्थान कौन से नंबर पर है? तो यहाँ पर भारत का स्थान है अस्सीवें नंबर पर। कौन सा नंबर है? अस्सी नंबर है। पहले अठहत्तरवें नंबर पर था, लेकिन इस बार अस्सी नंबर पर है, याद रखना है। सिर्फ आपको यही क्वेश्चन में आएगा, इससे ज़्यादा अंदर तक नहीं पूछा जाएगा। और पिछली बार आपका जो शिक्षक भर्ती का एग्जाम हुआ था उसमें आपके तीन नंबर के सूचकांक पूछे गए थे, अन्य एग्जाम्स में भी जरूर आते हैं। अगला आपका वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक में जो स्थान है वो बहत्तरवां स्थान है भारत का। कौन सा है? बहत्तरवें स्थान पर भारत है वैश्विक प्रतिभा स्पर्धा सूचकांक में। अगला क्वेश्चन आपका वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक यानी कि डेमोक्रेसी इंडेक्स जो है, वर्ल्ड डेमोक्रेसी इंडेक्स, इसमें भारत का कौन सा स्थान है? सबसे इंपॉर्टेंट अगर क्वेश्चन आपका बनेगा तो यहीं से बनेगा, इक्यावनवा स्थान है। पिछली बार ये इकतालीसवां स्थान था और दस स्थान नीचे घट गया इस बार, दस स्थान नीचे खिसक गया है। तो लोकतंत्र में आपका जो स्थान है कौन सा, इक्यावनवें नंबर पर भारत है। इतना ही याद रखना है, ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आपसे भारत की रैंक ही पूछी जाएगी। अगला क्वेश्चन है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स। ये दोस्तों पासपोर्ट इंडेक्स है, इसके अंतर्गत बताया जाता है कि बिना वीज़ा के किन किन राज्यों की यात्रा की जा सकती है, उसी के आधार पर इस इंडेक्स को बनाया जाता। तो भारत कुल मिलाकर के अट्ठावन राज्य ऐसे, अट्ठावन देश ऐसे हैं जहां की यात्रा बिना वीज़ा के कर सकता है। तो उसी के आधार पर भारत का जो स्थान है वो चौरासीवां स्थान है। कौन सा स्थान है? चौरासीवें नंबर पर भारत आ जाता है इसके अंतर्गत, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अंतर्गत। याद कर लीजिएगा। उम्मीद करते हैं प्रत्येक चीज़ आपको क्लियर हो रही होगी और पिछली क्लासेस की तरह इस क्लास में भी एंड में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और जो भी क्वेश्चंस आपको लास्ट क्लास में पूछा गया था उसका आंसर भी मिलेगा। अब चलिए बात करते हैं जनवरी के महत्वपूर्ण दिवस की। तो वैसे तो ज़्यादातर आपको पढ़ा दिए गए थे, लेकिन ये दिवस आपको नहीं पढ़ाए गए थे और कुछ पुराने भी हैं। तो चलिए एक एक करके बात कर लेते हैं। चार जनवरी को लुई ब्रेल दिवस मनाया जाता है। ब्रेल लिपि होती है जिससे कि दृष्टिहीन बालक जो होते हैं पढ़ाई करते हैं, उस लिपि को ब्रेल लिपि कहते हैं। उसके जो जिसको जो प्रारंभ किया था, उसको जो बनाया था, लुई ब्रेल ने ही बनाया था। इन्हीं के नाम पर चार जनवरी को लुई ब्रेल दिवस मनाया जाता है। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, यानी कि जो भारत के बाहर भारत के लोग रहते हैं उनके लिए नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा ग्यारह जनवरी को लाल बहादुर शास्त्री स्मृति दिवस, यानी कि इनकी मृत्यु हुई थी इस दिन, इस दिन को ग्यारह जनवरी को लाल बहादुर शास्त्री स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है बारह जनवरी राष्ट्रीय युवा दिवस विवेकानंद की जन्म दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस याद रखिएगा। पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्र भारतीय थल सेना दिवस, ये इंपॉर्टेंट है, थल सेना दिवस पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। इसके अलावा तेईस जनवरी को कुष्ठ निवारण अभियान दिवस, कुष्ठ निवारण अभियान दिवस, इससे संबंधित क्वेश्चन ही आज का आपका क्वेश्चन है जो एंड में आपको मिलेगा, जरूर देखिएगा। तेईस जनवरी को ही मनाया जाता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती। कब मनाई जाती है? तेईस जनवरी को, याद रखिएगा। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। छब्बीस जनवरी सबको पता है, भारतीय गणतंत्र दिवस मनाया जाता है छब्बीस जनवरी को। इसके साथ ही साथ दोस्तों इस वर्ष के जो गणतंत्र दिवस के हमारे जो अतिथि आए थे वो ब्राज़ील से आए थे, ब्राज़ील के राष्ट्रपति थे जेयर कर, जेयर उनका नाम था, याद रखिएगा। जितना आपको याद कराते रह रहे हैं प्रत्येक चीज़ आपको याद होनी चाहिए, अच्छे से टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ते रहिए, डेली क्लासेस देखते रहिए। शाम को पाँच बजे आपकी सीटेट पेडागॉजी के एक हज़ार क्वेश्चंस की क्लास चल रही है और जल्दी ही सात फरवरी को आपका यूपी टेट का रिजल्ट आने के बाद तीन क्लासेस कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको चाहिए तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिसमें एक क्लास में आपकी सुपर टेट की पूरी तैयारी कराई जाएगी।
अगला क्वेश्चन आपका 28 जनवरी को मनाया जाता है लाला लाजपत राय जयंती के रूप में। 30 जनवरी को महात्मा गांधी स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये मुख्य रूप से जो दिवस भारत में मनाए जाते हैं उनकी बात की गई है। इसके अलावा जो अन्य चीज़ें हैं वो आपको आगे की क्लासेस में मिलती रहेंगी, इसलिए डेली क्लासेस से जुड़े रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे तो आपको सभी के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। कल का प्रश्न था आपका, पहली अंडर वाटर मेट्रो भारत में कहाँ पर बनाई जाने की बात कही गई है? तो दोस्तों ये पश्चिम बंगाल के कोलकाता में हुगली नदी में बनाए जाने की बात कही गई। पहली जो अंडर वाटर यानी कि जलमग्न मेट्रो के रूप में इसको जाना जाएगा, याद रखिएगा। कहाँ बनेगी? कोलकाता में हुगली नदी में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मेनली आपको कोलकाता ही याद रखना है। अब आज का आपका क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना। सबसे पहले आपको बता दें, क्लास को जल्दी से सभी लोग लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करिएगा, शेयर भी कर देना। आपके लिए इतने अच्छे अच्छे क्लासेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं। तो दोस्तों आज का प्रश्न है आपका, विश्व कुष्ठ उन्मूलन दिवस कब होता है? अभी आपको दो क्लास पहले ही मैंने ये चीज़ पढ़ाई थी, इसलिए उम्मीद करते हैं आपको याद होगा। जल्दी से अधिक से अधिक संख्या में क्वेश्चन का आंसर करिए, एक नंबर आपका पक्का हो जाएगा। तुरंत आंसर करके बताना मत भूलिएगा। मिलते हैं शाम को पाँच बजे की क्लास में, जुड़े रहिए, तैयारी करते रहिए। All the best, thank you दोस्तों।